हरहर महा़ग। केतारनात् यात्रा, स्नोफ फोल एंड वैदर अप्डेट।- अगर आप केतारquelle की यात्रा बर आ रहे हैं तो मेरे आच का वीडियो आप सभी लोगों केलिए आच में आपको केता अनदः यादार फोर चालदाम यात्रा पर जैसा कि आप सबको मालूम ही चाल धाम की यात्रा सुरू हो चुकी है और इस बारी जो मौसम है वो बिल्कुल चेंज है स्टार्टिंग से ही बारी सुरू हो गई जब से चाल धाम कुले हैं चारो धाम में अच्छी खासी स्नौफॉल हो रही है खासका किताना धाम में तो काड़ी लाउकों पे वही बारिस वरफ के रूप में पढ़ रही है जिसकी वैसे यात्रियों को टाइम टाइम पे उन जगा पे रोका जा रहा है जिस जगा वह है तो पहले देखे मैं आपको कुछ अपडेट दिखा रहेता हूं फिर हम थोड़ी मौसम की बात करेंगे सब आप इस विब्सार्ट से देखे यातर का पंजिगन करते हैं लेकिन अभी आपके साबने इस तरह का मैसेज आ रहा होगा कि तीन तारिक तक के लिए जो पंजिगन इस सिखित कर दिया गा है लेकिन इस डेट को आगे बढ़ा दिया गया है वो भी मैं आपको यहां अपना ए छे तक बढ़ा दिया है यानि यह जो इन्होंने लिमिट खतम किये यह सिर्फ मौसम की वेसे किये कि चारो धाम में और खास का केताना धाम में मौसम इस समय बारिश वाला बना हुआ है जिसके वेसे काफी सारे यात्रियों को रस्ते में रोका गया और जो नए यात्री आ र भीषते हैं तो चलिए आप कुछ अपडेट हम देख लेते हैं यह मौसम से जुड़ा अपडेट है औरेंज अरट चारो धाम में आज भी खराब रहेगा मौसम उत्राकर्ण के पहली लागवा के साथ ही चारो धाम में मंगलवार को भी मौसम खराब रहेगा यानि आज की मौसम विभाग ने पाश महीं तक उत्तरकाशी रूत प्याग चमोली भागेश्वर और पित्थोरकर के 32 मीटर के अथिक उचाई वाले लाकों में मत्यम बरफारी और उलावस्टी का ओरेंज अरट जारी किया है तो देखे इस नौफोल तो अब चारो धाम में कंटीनू हो दिया है इसके अलावा पाड़ी इलाकों में तापमस सुन्नी से नीचे जाने की संभावना जताते वे सडकों से प्रफ हटाने की वेस्ता करने के भी निल्देश दिये हैं और यहां तेकिन उनने मेंचन भी कर रखा है कि यातर से पहले मौसम की जान कई जोर ले यागर अपडेट है केताना तयातरा वदित यातरी दोक है वर्सा बरफारी की चलते पड़ा ओवर 10,000 यातरो को रोक गया है वहां बहुत जाता है से इंपर पड़ रहे केताना धाम में जिसकी वेसे जगा जगा यातरो को रोकर जारा है क्योंकि उपर रहने की वेस्ता इस समय पुझे के बाद तेल्थ यात्रियों को सौनप्याग से आके नहीं जाने दिया गया, अगले कुछ दिन ऐसा ही मौसम बना रहने की अनुमान को देखते हुए जिलाव परशासन ने तेल्थ यात्रियों से मौसम ठीक होने तक तुरस्टि इस्तानों पर तहरने की अफिर की है, साथ ही अनुर्थ क्या कि पहले वो बदिनाद धाम के दसन कर ले उसकी बाद वो कितानद धाम है, फिलार कितानद यात्रा मार्क्स में सौन प्रियाक, सीतापूर, गुपकासी, रामपूर, फाटा, समेर विपिन पड़ाव पर 10,000 सेयतिक याति रुके वे, वही गंगोत्र पारिस और सनोफोल हो रही है, कितानद धाम में तो सबसे जादा सनोफोल इस टाइम हो रही है, पूरी सर्दी भाद सनोफोल नहीं हुए, लेकिन अब जब याता चालू हो गए, तो सबसे जादा सनोफोल इस टाइम कितानद धाम में हो रही है, तो बात आते कि आकिर हम किस तरह वेदर रहें तो देखिए इसके लिए नॉर्मल है आप Google करिए और यहां आप केरानाथ वेदर लिखिए तो अभी आप देखेंगे चो केरानाथ का वेदर है आपको यहां वेदर दिखा रहा होगा कि भई अभी तो continue यहां दिखा रहा है यह यह आपका दो तारिक तीन तारिक चार तारिक पास तारिक में थोड़ा मौसम खुलेगा छे साथ आठ नो और यह सारा का साथ देखिए अभी इस्नोफोल्ड शो कर रहा है आप किसी भी वेदर का अपडेट देख सकते हैं बाकी आने में मैं आपको ए कि हेलिकोटर बिल्कुल नहीं उड़ रहे है कि मौसम बहुत जादा खराब है चिन लोगों ने अपनी हेलिकोटर के टिकट बुक कर रहे थी उन में से काफी लोग प्रेदर जा रहे है और चिन की हिम्मत नहीं है वह वापसी अपने घर जा रहे है और रही रिफंड की बार तो रिफंड आने में उनको लगपक एक के दो हपते का टाइम लग जाएगा तो यह कुछ अपडेट थे जो मैं आपको देना चाहता था बाकि अगर आपको कुछ और जानकाई चीज़ी तो आप मैं से कॉंटेक्ट कर सकते हैं इसकीन पर आपको मेरा नंबर दिखाई दे है और आप चाहें तो मेरे साथ वाटसाप ग्रूप में भी जूड सकते हैं जिसमें मैं यातर से जुड़े अपडेट देता रहता हूं तो आज के लिए पस इतना ही हारर महातेवर